हे गाइस, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे से आप लोग अपने फिजिकल की तैयारी कर रहे होंगे। लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होंगे जो कि ये रिजल्ट का वेट कर रहे होंगे कि जब तक रिजल्ट नहीं आता तब तक हम आ, मतलब फिजिकल नहीं करेंगे। तो ऐसा उसके माइंड में थिंकिंग हुआ, एक डर बना हुआ रहता है कि भाई मेरा रिजल्ट क्या होगा नहीं होगा। तो फाइनली गाइज जो है एसएससी अपने ऑफिशियली वेबसाइट पे उन्होंने रिलीज़ कर दिया है, एक ऑफिशियली अपडेट है कि आपका जो है एक टेंटेटिव डेट दे दिया गया है कि आपका कांस्टेबल जीडी का जो रिजल्ट है वो किस मंथ में आने वाला है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका फिजिकल जो है वो कब तक हो सकता है, ठीक है। तो चलिए गाइज फटाफट पहले हम लोग उस ऑफिशियली अपडेट को देख लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो है थोड़ी देर पहले जो है ये एसएससी स्टेटस रिपोर्ट जारी किया है, जो कि आपका ये अपडेट दिया हुआ है, देख लो चार फरवरी का अपडेट दिया हुआ है। तो गाइज़ इस पीडीएफ में आपका सारा का सारा जो रिजल्ट ऑन डेट या फिर कुछ लेट भी हो रहा है तो वो सारा का सारा यहाँ पे क्लियर किया गया है। तो उसी तरह से गाइज़ आपका यहाँ पे सबसे लास्ट में अगर आप लोग देखोगे बीस नंबर पॉइंट में यहाँ पे दिया हुआ है constable GD in CAPF NIA SSF and rifle man GD in Assam rifle examination 2021 का जो सीबीटी का जो रिजल्ट आने वाला है वो आपका 15 अप्रैल 2022 को आने वाला है, ठीक है गाइज। तो ये जो है आपका एक टेंटेटिव डेट दे दिया गया है, तो इस डेट में जो है आपका, और वैसे भी गाइज एसएससी जो है अपने डेट के अनुसार जो है सारा वैकेंसी नोटिफिकेशन सब कुछ जारी कर रहा है। तो डेफिनेटली है गाइज कि ये आपका 15 अप्रैल तक जो है आपका रिजल्ट आने की संभावना है, ठीक। तो दोस्तों ये एक बहुत बड़ी अपडेट है आप लोगों के लिए कि 15 अप्रैल को जो है आपका वो रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। अब जो गाइज अब कुछ लोग कहेंगे कि आगे यार फिजिकल कब तक होने के चांसेस है, तो उससे अब मान लो कि वो दो मंथ एक्स्ट्रा ऐड ले लो, ठीक है। अप्रैल में अगर आपका एग्ज़ाम मतलब रिजल्ट आने वाला है तो मई मई जून छोड़ के ये गाइज आपका जुलाई अगस्त तक में जो है आपका फिजिकल होने के ज़्यादा चांसेस हैं, अगर कोविड नाइन्टीन ना रहे तो, ठीक है। तो वैसे आपको गाइज फिजिकल में बहुत समय मिल गया है आपको, तो आप आराम से फिजिकल की तैयारी कर सकते हो अच्छे तरीके से। बट गाइज ये पंद्रह अप्रैल का जो है आपको वेट करना पड़ेगा, ठीक है। और मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं बना रहा था क्योंकि गाइज कुछ ऑफिशियली अपडेट ही नहीं है, तो मैं क्या अपडेट दूँ, फालतू के वीडियोस तो मैं नहीं डाल सकता ना, इसीलिए गाइज मैं ये मैं वेट कर रहा था, ठीक है। तो फाइनली गाइज आप लोग जाओ और अपने <laughs> रिजल्ट का वेट करो और अपने फिजिकल की प्रिपरेशन करो, ठीक है। और जो नए लोग हैं गाइज चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। और अगर जिनका नहीं होगा गाइज इस एग्जाम में रिजल्ट, तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपका नेक्स्ट ईयर जो वैकेंसी वो आपका फरवरी में आ जाएगा कांस्टेबल जीडी का, तो उसके लिए अगर आप प्रिपरेशन करना चाहोगे तो आप हमारे चैनल से जुड़ के रहना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।